बाई मेरे साब से the best feeling in the world is when you get eight hours of uninterrupted sleep ना ही आपके घर वाले सुबा ओट के full volume में news channel चलाते हैं ना ही काम वाली सिर्फ आपके कमरे का पंका बंद करके भाग जाती है और ना ही मच्छर आपकी बनियान के अंदर घुशके आपकी वाट लगाते हैं अब यार एक तो ये इंस्टागराम रील्स देखना बंद करना पड़ेगा यार ये आता रहते हैं बार बार दिमाग में हद्ध होगी यार खेर ये सब छोड़ो बात करते हैं डेली के वेदर की और इसकी मैं जितनी तारीफ करूँ ना उतनी जादा होगी क्योंकि इतना सड़ावा वेदर हो रहा है अभी डेली में और 40 डिगरी सेल्सियस टाप चुका है और कसम से बतारो होगर लॉकडाउन ना भी होता ना तो भी मैंने बाहर नहीं निकलना था क्योंकि दो मिनट भी घड से बाहर निकलते हैं तो पसीने आ जाते हैं और गलत सी यह देट बढ़ती जा रही है बढ़ती जा रही है भाई पता नहीं कम मिलेगी आजादी की एक डेढ़ महीने से यह बॉटल पड़ी है कोका कोला की और यह कम कैसे हो गई यार मैंने तो पी नहीं और मैंने मना भी किया था घरवालों को मत पीना इससे पता नहीं कौन पी रहा जुपकः जुपके यहां पर मैं अपना सारा वरकाउट कर रहा हूं और साथ में टीवी पर मैं देख रहा हूं VCT का finals and I'm pretty sure आप में से maximum लोगों को यह बात नहीं पता होगी but जो computer games होती है उनके भी tournaments होते हैं बहुती grand level पर तुक शार विट थंडा थंडा पानी पार शेंपू भी कर लिये फेस वाश भी कर लिया बदन में साबून से रगड भी लिया लिया आप में से काफी लोग मुझ से कोमेंट करके पूछ रहे हो कि मोहित भाई वाय आर यू नॉट अपलोडिंग डेली व्लोग एं बात सीड यार दे को लाइफ बहुत ही प्लेन सिंपल डल और मोनोटन सी चल रही है और डॉंट वांट टो पोस्त बोरिंग कॉंटेंट एवरी डे क्योंकि मुझे पता है अब अपनी जिंदगी में अल्रेडी बोर हो और मेरी वीडियो देखके फिर और बोर हो तो वह बात मुझे सा अब यार एक तो मेरा इंस्टाग्राम कोई बंद कर रहा हो मेरा अकाउंट बैन कर रहा हो यार क्या हो रहा है यार मुझे The Subtle Art of Not Giving a Fuck ये बुक मैंने इस लॉक्डाउन के शुरुवात में पढना शुरू करी and the reason is क्योंकि मैं अपनी लाइफ के वारे में बहुत दिप्रेस्ट सा फील कर रहा था और मेरे कजन ने बोला कि ये बुक तुझे help करेगी So I gave it a shot मैंने इसके कुछ चार पांच चाप्टर्स पड़े बुचे बहुत अच्छे लगे बहुत पॉजिव सा फील हुआ And again I started feeling good about my life बट फिर मैंने बुक को पढना थोड़ा सा छोड़ दिया मैं एक ब्रेक ले लिया But again, जैसे lockdown extend हो रहा है वो मेरी depression वापस आ रही है So I thought let's pick up this book again and start reading जहां से मैंने छोड़ा था and it's kind of helping अब मैं नहीं कर रहा हूं मैं जा रहा हूं मेरा इंस्टाग्राम बंद कर रहा हूं तब हूँ वापस बाइ कभी कवार मुझे लगता है कि भाई भगवान भी मेरी वीडियोस देखते है क्योंकि इस वीडियो की starting में मैंने डेली के weather की बेस्ती करी और I think भगवान को थोड़ा बुरा लगा कि भाई normal सा लड़का जिसको अपने जीवन में खुशी चाहिए वो क्यों ऐसे weather की बेस्ती कर रहा है तो भगवान को थोड़ा बुरा लगा उनको थोड़ी तरस आया मेरे पे और दर्वाजा क्यों ने खुल रहा है पॉइंट मार रहा हूं दर्वाजा ने खुल रहा खुल जा बिटे और रात ओर यह तो आपको पता नहीं लग रहा होगा बट शायद आवाज से आपको पता लग जाए कि ताबड तोड बारिश ओरी अभी रात में अभी थोड़ा खोल के आपको दिखाता हूं भार ओ दि खुल रहा रहा हूं भाई बडी हुआ आपको बहुत सही यह दो रोमेंट्टिक मौसमे लेकिन रुमांच करने कोई है नहीं तो अकेल ही मज़े लेते हैं ऑद ऐस मौसम में फुट्बॉल खिलने को मिल जा है या तो बाइक रैड करने को मिल जा है बाई अलग मजए guys as promised lockdown में मैंने कोई भसन निमारा and I've been able to maintain my weight I'm not going to let this lockdown ruin my fitness journey क्योंकि जब fitness खराब होती है तो वो सीधा mental health को effect करता है and जब mental health आपकी effect होती है then everything else goes wrong आप life में कभी भी खराब mental health के साथ खुश नहीं रह सकते हो सच बता हूं तो मेरे दोस्तों ने बाहर पार्क में जाना शुरू कर दिया है लेकिन I still prefer to do my cardio indoors and that's why I bought this cycle and I'm putting it to good use every day 30-40 minute मजा आ रहा है तो भाई एक घंटा भी कर लेता हूं TV देखते हुए को series देखते हुए and being consistent with it और आपको time and again video में दिखाता रहूंगा so that you know I'm consistent sir video में नहीं बोल रहा भाई असली में consistent हूं now it's time to fuel my body and I have my meal right here यहां पे है पच्पन मिर्चिया अभी मैं यह पेलूंगा मजा कर रहा हूंगा यह नहीं है मेरे बसकी इसको पेलना actual खाना मेरा यहां पर है इसको में पेलुआ यहां पर है पालक पनीर which looks absolutely delicious यहां पे खीरे यहां पे आम और आम का सीजन आ गया है तो बहुत टेस्टी है भाई यह और यहां पे है तीन अंडे और इसके लावाद दो रोटी बहार पड़ी हूई है यह मील दिखा कि आपको बताना चाहता हूं कि what a meal should look like तो subtle way में मैं आपको कुछ चीजे बताता हूं समझ लिया गरो मुझे ऐसा लगता है कि अगर कोई नया viewer मेरे channel पे आए तो उसको थोड़ी से difficulty हो सकती है यह figure out करने में कि what this channel is about आप लोगों को तो पता है भाई I am a guy who is into fitness, who loves to travel and who just loves to have a good time in general but new viewers को नहीं पता नहीं तो I am trying to organize my channel a little bit channel art भी change कर दिया है जैसे कि आप लोग देख सकते हो और मैंने जितनी भी full day of eating videos करी है और जितनी भी जगा मैंने travel कर रहा है उसकी मैंने अलग से playlist बना ली है अपने YouTube playlist वाले section में तो आप महां जाके आराम से sort कर सकते हो और I am deliberately trying to flex अब देख सकते हो आपको मेरा हाथ निख रहे बट मैंसे हो भी I am deliberately trying to flex to look good कैमा successful हो रहा हूं इस attempt में let me know in the comments below नई So I am gonna sit on my PC right here और अपना चैनल को थोड़ा और organize करने की कोशिश करूंगा और बाकी I hope you guys like this video पसंद आई ही तो like कर देना कुछ भी अच्छा comment कर देना बाकी मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में बाइ टेक केर दिसस मोहित बिस्ट झाल